100 days survival as a lion in Minecraft hardcore world. Video को अंत तक लाजमी देखना और अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो डे वन को मैं as a baby lion spawn हुआ और मेरे पास टोटल फाइव हर्ट्स थे। फिर मैंने अपने आसपास एक्सप्लोर करना शुरू किया और मैं काफ़ी ज़्यादा तेज़ भाग सकता था, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात थी। तो एक्सप्लोर करते करते तभी मुझे वहाँ पर एक स्नेक नज़र आया और उस स्नेक ने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। और अभी मैं इतना पावरफुल नहीं था कि मैं उससे लड़ सकूँ, तो मैं वहाँ से भागने लगा। लेकिन वो स्नेक अभी भी बिल्कुल मेरे पीछे था और तभी वहाँ से भागते भागते मुझे lion किंग मिले, जो कि मेरे ही पापा थे। और फिर उन्होंने मुझे उस स्नेक से बचा लिया। और फिर उन्होंने मुझे कहा कि इस जंगल में काफ़ी ज़्यादा डेंजरस एनिमल्स हैं और तुम्हें उनसे बच के रहना होगा। तो मैंने उनको कहा कि हाँ, अब मैं उनसे बच के रहूँगा। और इसके अलावा मेरे साथ के और भी बेबी लायंस थे, मतलब मैं इस वर्ल्ड में अकेला नहीं था। फिर इसके बाद रात हो गई और रात को हमारे ट्राइब के ऊपर काफ़ी सारे वुल्व्स ने अटैक कर दिया, लेकिन मेरे डैड ने उन सबको मारकर भगा दिया। इसके बाद अब काफ़ी ज़्यादा रात हो चुकी थी तो मैं वहाँ जाकर सो गया। तो फिर डे टू को मैं उठा और अब मुझे पता था कि अगर अपने डैड के बाद मुझे जंगल का राजा बनना है तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनना पड़ेगा और उसके लिए मुझे काफ़ी सारे टूल्स और काफ़ी ज़्यादा और चीज़ों की भी ज़रूरत होगी। तो मैं सबसे पहले कुछ ट्रीज़ को चॉप करने लगा। फिर मैंने उससे एक वुडन पिकेक्स बनाई और फिर मैंने उससे कुछ स्टोन माइन किया और फिर मैंने स्टोन के टूल्स बना लिए। और ये सब करने के बाद अब मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी। तभी मुझे वहाँ पर एक रैबिट नज़र आया और अब मैं अपनी हंटिंग एबिलिटी को भी चेक करना चाहता था। तो फिर मैं आहिस्ता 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 उस रैबिट के पास गया और फिर मैंने जाकर उसके ऊपर अटैक कर दिया और उसको मार दिया। और फिर फाइनली मैंने अपने पहले किए हुए शिकार का मीट खाया। इसके बाद मैं अपने lion ट्राइब में वापस आ गया। लेकिन जैसे मैं वापस आया मुझे वहाँ पर एक बेबी लाइनस नजर आई और उसने मुझसे पूछा कि क्या तुम मेरे साथ चलोगे, मैं तुम्हें एक एलिफेंट की कब्र दिखाऊंगी। ये सुनकर मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान हुआ कि ये क्या बात कर रही है। और फिर उसके काफ़ी ज़्यादा कहने पर मैं उसके साथ चल पड़ा और फिर फाइनली हम उस ग्रेव यार्ड में पहुंच गए। वहाँ पर काफ़ी सारे एलिमेंट्स की ग्रेव्स थी और अभी हम उसको एक्सप्लोर ही कर रहे थे कि तभी मेरी नज़र पड़ी और वहाँ पर मैंने देखा कि यहाँ पर काफ़ी सारे हाइनाज हैं। हम अपने पेरेंट्स को भी नहीं बता के आए थे और अभी हम इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे कि इनसे लड़ सकें। और फिर उन्होंने हमारे ऊपर अटैक कर दिया और मैं और मेरी वो फ्रेंड वहाँ से भागने लगे। हम दोनों काफ़ी देर तक भाग रहे थे और अब हम काफ़ी ज़्यादा थक चुके थे और अब हम लोग हिम्मत ही हारने वाले थे कि तभी मैंने देखा कि मेरे पापा lion किंग वहाँ पर आ चुके हैं। और फिर उन्होंने उन हाइनास पर अटैक कर दिया और फिर उनको मार कर भगा दिया। और फिर उन्होंने मुझे कहा कि मैंने तुम्हें कहा था कि काफ़ी ज़्यादा केयरफुल रहना और तुम लोग मुझे बिना बताए चले गए। तो फिर मैंने अपने डैड को सॉरी बोला और मैंने बोला मैं आइंदा ऐसी गलती नहीं करूँगा। ये सुनकर मैं उनके सामने काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा हो गया। और फिर हम लोग अपने ट्राइब में वापस आ गए और फिर मैं सो गया। इसके बाद डे थ्री को मैं उठा। फिर इसके बाद मुझे एक और बनी नजर आया और मैं इसका भी शिकार करना चाहता था, तो मैं उसका शिकार करने लगा। लेकिन मुझे अपने डैड की बात याद थी कि मुझे काफ़ी ज़्यादा केयरफुल रहना है। लेकिन वो रैबिट काफ़ी ज़्यादा दूर जा रहा था और फिर उसके पीछे जाते जाते मैंने फाइनली उस रैबिट को पकड़ लिया और उसको मैं खा गया।
लेकिन तभी मैंने काफ़ी ज़्यादा अजीब अजीब आवाज़ें सुनी, तो मैं समझ गया कि यहाँ आसपास कोई ख़तरा है। तो मैंने वहाँ से भागना शुरू कर दिया, लेकिन तभी भागते भागते मैं गड्ढे में गिर गया। लेकिन मैं ब्लॉक्स लगाकर वापस ऊपर आया और फिर जैसे ही मैं अपने घर वालों के पास गया तो मैंने देखा कि यहाँ पर काफ़ी सारे हाइनाज ने अटैक किया हुआ है। और तभी वहाँ से एक और lion आता है जो कि हमसे थोड़ा सा डिफरेंट था और वो काफ़ी ज़्यादा ईवल लग रहा था। वो सब लोग मेरे ट्राइब पर अटैक कर रहे थे और हर किसी को मार रहे थे। मैं चाहता था कि अपने ट्राइब वालों की हेल्प करूं, लेकिन अभी मैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर था और मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। और फिर तभी उस ईवल lion ने मेरे डैड को मार दिया और फिर वो कहने लगा कि अब से मैं इस जंगल का राजा हूँ और तुम लोग मुझे राजा मान लो। लेकिन मैंने उसको कहा कि मैं तुम्हें कभी भी राजा नहीं मानूंगा और फिर मैं वहां से भागना शुरू कर दिया। मैं जितना तेज भाग सकता था मैं भागा और फिर मैं वहां से काफ़ी ज़्यादा दूर आ गया। अब मुझे रहने के लिए एक जगह की ज़रूरत थी और फिर तभी मैं केव के अंदर गया और अपने आप को कवर कर लिया और फिर मैं सो गया। इसके बाद डे फोर टू सेवन को मैं उठा, लेकिन तभी वहां पर एक स्पाइडर आ गई थी। तभी उस स्पाइडर ने मुझे कहा कि मैं तुम्हारे पर कोई अटैक वगैरह नहीं करने आया, बल्कि मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है। इस केव में एक बैट है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशान करता है, तो अगर तुम इस केव से उस बैट को निकाल दो तो तुम जो कहोगे वो मैं करूँगा। तो फिर मैंने उससे कुछ स्ट्रिंग्स मांगी और फिर उन स्ट्रिंग्स से मैंने एक नेट बनाया और जाकर उस बैट को पकड़ लिया, जिससे वो स्पाइडर काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया और उसने मुझे काफ़ी सारे एमरल्ड्स दे दिए और उसने मुझे काफ़ी सारा आयरन भी दिया। इसके बाद डे एट टू ट्वेल्व मैंने अपने उस आयरन से काफ़ी सारी आयरन की चीज़ें बनाई। इसके बाद मैंने थोड़ा सा और आयरन भी माइन किया ताकि मैं और ज़्यादा चीज़ें भी बना सकूं। फिर इसके बाद मैं उस केव से बाहर आ गया ताकि मैं देख सकूं कि अब मैं किस जगह पर हूँ। तो मैं बिल्कुल ही एक नई जगह पे था और उस जगह से बहुत दूर था जिस जगह पे उस ईविल किंग ने मेरे डैड को मारकर उस जगह पर कब्जा कर लिया था। तो फिर मैंने कुछ ट्रीज को चॉप करना शुरू किया और फिर फाइनली मैंने अपने लिए वहाँ एक अच्छा सा घर बनाना शुरू कर दिया और फिर मैंने वो घर कंप्लीट कर लिया और फिर मैं सो गया। इसके बाद डे थर्टीन से सिक्सटीन तक मैं उठा और मुझे अपने अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस नज़र आ रहे थे और मैं पहले से काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी महसूस कर रहा था। फिर इसके बाद मैंने अपने आप को बाहर एक लेक में जाकर देखा और जब मैंने अपने आप को देखा तो मैं बिल्कुल अपने डैड की तरह हो चुका था और मैं काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका था और अब मेरे पास ट्वेल्व हर्ट्स थे। फिर मैंने कुछ शीप्स का शिकार किया और उनको मारकर खाया और मैं पहले से भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ भाग सकता था और वो सब चीज़ें कर सकता था जो मैं पहले नहीं कर सकता था। इसके बाद डे सेवनटीन से ट्वेंटी टू तक मैं उस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने गया क्योंकि अब मैं काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। तभी मैंने कुछ और शीप्स का शिकार किया और फिर उनसे मिलने वाली वूल से मैंने अपने लिए एक बेड बना लिया। फिर इसके बाद मैंने नोटिस किया कि मेरे घर के साथ वाली लेक पर कोई है और ये एक प्लेटिपस था। तो फिर मैंने उसको हेलो किया तो फिर उसने मुझे बताया कि उसको मेरी हेल्प की ज़रूरत है, उसको ये लेक क्रॉस करनी है लेकिन वो तैर नहीं सकता। तो उसने मुझसे पूछा कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? तो मैंने कहा हाँ मैं करूँगा। और फिर वो मुझे उस रिवर के पास ले आया। तो फिर मैंने उसके लिए वहाँ पर एक ब्रिज बनाना शुरू किया जिसके ऊपर चलकर वो इस रिवर को क्रॉस कर सकता था। लेकिन तभी मैंने देखा कि वहाँ पर एक क्रोकोडाइल था और उसने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। फिर मैंने उससे फाइट की और फाइनली उसको मार दिया। फिर उस प्लेटिपस ने मुझे thank you बोला और फिर मैं अपने घर की तरफ वापस चल पड़ा और फिर अपने घर आकर मैं सो गया।
इसके बाद डे 23 से 27 तक मैं उठा और मुझे अपने डैड की काफ़ी ज़्यादा याद आ रही थी। फिर मैंने फैसला लिया कि मैं उनकी याद में उनका एक स्टैचू बनाऊंगा। फिर इसके बाद मैं इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने लगा। तभी मुझे वहाँ पर एक वुल्फ मिला और फिर उसने मुझे कहा कि कुछ हाइनाज मेरे बच्चे को ले गए हैं, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे? तो मैंने कहा हाँ मैं करूँगा। और फिर मैं उन हाइनाज के पीछे चला गया और अभी मैं उन हाइनाज का पीछे ही कर रहा था कि तभी मुझे वहाँ पर एक और लाइन नजर आया जो कि ईवल नहीं था। और फिर तभी मैंने उसको पहचान लिया, ये मेरी वही फ्रेंड थी जिसके साथ मैं एक दफ़ा एलिफेंट्स के ग्रेवयार्ड में गया था। ये उस ईवल लाइन के अटैक से बच गई थी। हम दोनों एक दूसरे को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हुए। और फिर मैंने उसको बोला कि क्या तुम मेरे साथ मेरे घर पर चलोगी, हम दोनों साथ में रह सकते हैं। तो फाइनली वो मान गई। तभी उसने मुझसे कहा कि क्या तुम्हारे पास थोड़ी सी फूड होगी, मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही है। तभी मैंने उसको थोड़ा सा फूड दे दिया। इसके बाद डे 28 से लेकर 33 तक मैं और मेरी वो फ्रेंड हमारे घर तक वापस आ गए और मेरे इस घर को देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश हुई और फिर हम दोनों सो गए। लेकिन तभी मुझे काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आने लगी। तो मैं जैसे ही घर से बाहर निकला तभी मेरे घर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टी एन टीज लगे हुए थे और तभी मेरा घर पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो गया। ये वही ईवल लाइन था। उसको देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ गया था क्योंकि उसने मेरे डैड को मारा था और तभी मैं उसके ऊपर अटैक करने के लिए गया, लेकिन तभी मैंने देखा कि वो मेरे से काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। और फिर तभी डे 34 को मेरी आंख खुल गई, मतलब ये एक सपना था। और फिर मैंने अपनी उस फ्रेंड को अपने सपने के बारे में बताया और मैंने उसको कहा कि मुझे उस ईवल लाइन को ढूंढना होगा और उसको मारना होगा ताकि मैं अपने डैड का बदला ले सकूं। और फिर इसके बाद हम दोनों को काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही थी, तो फिर हम हंटिंग के लिए चले गए। वहाँ पर हमने काफ़ी सारे पिग्स को मारा। इसके बाद डे 35 से लेकर 39 तक वो और मैं इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर कर रहे थे और हम दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश थे। और फिर तभी हमें कुछ और लाइन्स मिले और वो भी किसी तरह उस ईवल लाइन से एस्केप करके यहाँ पर पहुँचे थे, तो हमने उनको भी अपने साथ ले लिया। इसके बाद मैं और मेरी वो फ्रेंड केव्स में कुछ माइनिंग करने के लिए आए। इसके बाद हमने उस केव से काफ़ी ज़्यादा माइनिंग की और फिर हमें वहाँ से डायमंड्स भी मिल गए और फिर मैंने उन डायमंड्स को माइन कर लिया और फिर मैंने उससे कुछ टूल्स बना लिए। फिर इसके बाद उसी केव को एक्सप्लोर करते करते हमें वहाँ पर एक मॉब स्पॉनर मिला जिसके आसपास कुछ चेस्ट भी पड़ी हुई थी। तभी वहाँ पर काफ़ी सारे ज़ॉम्बी स्पॉन होने लगे, तो हमने उनसे फाइट की। फिर इसके बाद उस चेस्ट में मुझे एक डायमंड के बूट्स मिले जिसके ऊपर मेगा जंपर्स की इंचेंटमेंट लगी हुई थी और अब मैं काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग जंप कर सकता था। और फिर दूसरी चेस्ट में मुझे एक शार्पनेस 4 की बुक भी मिली। इसके बाद हम लोग अपने घर तक वापस आ गए। इसके बाद डे 40 से लेकर 45 तक हमने उस सारे आयरन को स्मेल्ट किया और फिर उससे एक एनविल बना लिया और फिर मैंने अपनी स्वॉर्ड पर वो शार्पनेस वाली इंचेंटमेंट लगा ली। फिर इसके बाद मैंने अपने उस डैड के स्टैचू पर भी थोड़ा सा काम किया और फिर उन न्यू लाइंस के लिए मैंने अपने घर को भी थोड़ा सा एक्सपेंड किया। फिर इसके बाद मैं और मेरी वो फ्रेंड फिर से एक्सप्लोरेशन के लिए चले गए। तभी एक्सप्लोर करते करते हमें वहाँ पर जंगल बायोम मिली जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े दरख्त थे। और फिर हमने डिसाइड किया कि हम सुबह इस जंगल के अंदर जाएंगे। तभी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अजीब अजीब आवाज़ें आने लगी। तो मैंने अपनी फ्रेंड को कहा कि तुम यहीं रुको, मैं जाकर देखता हूँ। और जब मैंने जाकर देखा तो साथ ही एक विलेज में काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज़ ने अटैक किया हुआ था। और फिर मैंने जाकर उन ज़ॉम्बीज़ को मारा, लेकिन तभी वहाँ पर एक म्यूटेंट ज़ॉम्बी आ गया जो कि उन ज़ॉम्बीज़ से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। वो मुझ पर काफ़ी ज़्यादा अटैक कर रहा था और अब मुझे लगने लगा कि मैं मर जाऊंगा। लेकिन तभी एक फोक्स वहाँ पर आ गई और उसने भी मेरे साथ उस म्यूटेंट ज़ॉम्बी पर अटैक करना शुरू कर दिया। और फिर फाइनली उस फोक्स की हेल्प से हम दोनों ने मिलकर उस म्यूटेंट ज़ॉम्बीज को मार दिया। फिर मैंने उस फोक्स को thank you बोला और उससे पूछा कि तुम कौन हो। तो फिर उसने मुझे बताया कि उसकी फैमिली को कुछ हाइनाज और एक ईवल lion ने मार दिया है। तो मैंने उसको बताया कि उस ईवल lion ने मेरी फैमिली को भी मारा है और मैं उससे बदला लेना चाहता हूँ। तो उसने मुझे कहा कि वो ईवल lion काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन उससे बदला लेने के लिए मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। फिर इसके बाद मैं उन विलेजर्स के पास गया ताकि उनसे पता कर सकूँ कि क्या वो सेफ हैं। तो उन विलेजर्स ने मुझे thank you बोला। तभी मैंने उनसे पूछा कि क्या तुम मुझे कुछ इंचेंटमेंट बुक्स दे सकते हो। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हें थ्री एमरल्ड देने होंगे। ये सुनकर मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान हुआ कि मैंने अभी इनकी हेल्प की है और ये मेरे से तीन एमरल्ड्स मांग रहे हैं। लेकिन मैंने चुप करके उनको वो एमरल्ड्स दे दिए। भाई कितने मतलबी विलेजर थे ये। और फिर उन एमरल्ड्स के बदले में उस विलेजर ने मुझे चार इंचेंटमेंट बुक्स दे दी। फिर इसके बाद मैं अपने घर वापस आ गया और सो गया। इसके बाद डे 46 से लेकर 51 पे मैं उठा और अब मैं और मेरी वो फ्रेंड उस जंगल एडवेंचर पर निकल गए। हम दोनों काफ़ी ज़्यादा नर्वस थे क्योंकि हमें नहीं पता था कि हमें इस जंगल के अंदर किस किस खतरे का सामना करना पड़ सकता है। और फिर हम उस जंगल के अंदर फाइनली एंटर हो गए। वहां पर हमें काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स की आवाज़ें आ रही थी और तभी हमें वहां पर एक गुरीला नजर आया। और फिर उस गुरेला ने मुझे कहा कि फाइनली तुम जंगल के अंदर आ गए। और जब किंग का बेटा जंगल के अंदर आता है तो वो किंग बन के ही रहता है। उसने मुझे कहा कि वो ईवल lion ज़्यादा देर तक किंग नहीं रहेगा, तुम्हें उससे अपने डैड की गद्दी को लेना होगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें काफ़ी ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत होगी। लेकिन उसकी बातें सुनकर मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान था कि इसको मेरे बारे में कैसे पता। और फिर उसने मुझे कहा कि फॉलो मी, तो मैं उसके पीछे चलने लगा। इसके बाद डे 52 से लेकर 56 तक मैं उसके पीछे ही चलता गया, पता नहीं वो मुझे कहाँ पर लेकर जा रहा था। और फिर वो गुरेला हमें उस जंगल के बीच में एक अलग ही जगह पर लेकर आ गया। और फिर उसने मुझे कहा कि हम कल से ट्रेनिंग स्टार्ट करेंगे। इसके बाद मैं और मेरी वो फ्रेंड वहां पर सो गए। और फिर डे 57 से लेकर 61 तक हम उठे और फिर हमने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी। और फिर हमने काफ़ी ज़्यादा ट्रेनिंग की। इसके बाद ट्रेनिंग करते करते मुझे वहाँ से एक मैप मिला। और फिर उस गुरीला ने मुझे बताया कि इस मैप में लिखी हुई जगह पर जब तुम जाओगे तो तुम्हें वहाँ पर एक वेपन मिलेगा, तो तुम ही हो वो जो ये काम कर सकते हो। जाओ अपनी एक आर्मी बिल्ड करो और उसको मारो। और फिर वो वहां से चला गया। इसके बाद डे 68 से लेकर 71 तक हम अपने घर वापस आए। अब एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे कंधों पर थी। फिर हमने उस मैप को देखा तो उस मैप में एक नेदर पोर्टल का रास्ता लिखा हुआ था, तो हमें वो नेदर पोर्टल बिल्ड करना था, लेकिन उसके लिए हमें ऑब्सीडियन चाहिए थे और ऑब्सीडियन बनाने के लिए हमें लावा चाहिए था जो कि हमें केव से ही मिल सकता था। तो फिर मैंने एक आयरन बकेट बनाई और साथ की लेक से पानी लिया और डे 72 से लेकर 76 तक मैं उस केव के अंदर चला गया।
तभी मुझे वहां पर लावा मिल गया और फिर मैंने उसे ऑब्सीडियन बना लिया और वो सारा ऑब्सीडियन कलेक्ट कर लिया। अब मैं जैसे जैसे उस केव में आ ही गया था तो मैंने वहां से काफी सारे डायमंड्स भी माइन कर लिए। फिर मैं उन केव से बाहर आ गया। इसके बाद डे 77 से लेकर 79 तक हमने वो नेदर पोर्टल बनाया। इसके बाद हम उस नेदर पोर्टल के अंदर जाने ही वाले थे कि तभी काफी सारे हाइनाज ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया, लेकिन तभी हम दोनों ने उस नेदर पोर्टल के अंदर जंप कर दिया और हम उन हाइनाज से बच गए। ये नेदर काफी ज्यादा स्केरी और काफी ज्यादा क्रीपी था। इधर हर तरफ लावा ही लावा था। इसके बाद डे 80 से लेकर 84 तक हमने उस नेदर को एक्सप्लोर करना शुरू किया क्योंकि हमें एक फोर्ट्रेस ढूंढना था। और फिर काफी देर तक ढूंढने के बाद हमें वो फोर्ट्रेस मिल गया। तो फिर मैंने अपनी फ्रेंड को कहा कि तुम यहीं पर रुको, मैं इस फोर्ट्रेस के अंदर जाता हूँ। और फिर मैं उस फोर्ट्रेस के अंदर चला गया। तभी एक विदर स्केलेटन ने मेरे ऊपर अटैक कर दिया और फिर वहां पर काफी सारे और विदर स्केलेटन भी आ गए। तो मैंने उन सबको मारा और फिर उस फोर्ट्रेस को एक्सप्लोर करते करते मैं एक जगह पर पहुंचा जहां पर काफी सारी ब्लेजेस एक चेस्ट को प्रोटेक्ट कर रही थी। तो मैं समझ गया कि वो वेपन इसी के अंदर होगा। तो मैंने जाकर उन ब्लेजेस को मारा और फिर जैसे ही मैंने उस चेस्ट को खोला तो उसके अंदर एक स्वॉर्ड पड़ी हुई थी जिसका नाम था द लायंस रोर, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल लग रही थी। इसके बाद वो वेपन लेकर हम दोनों उस नेदर पोर्टल के पास वापस आ गए। इसके बाद डे 85 से लेकर 89 तक हम ओवरवर्ल्ड में वापस आए और फिर हम अपने घर आ गए। फिर इसके बाद मेरे पास जो वो काफी सारी इंचेंटमेंट बुक्स पड़ी थी तो मैंने उनको अपने आर्मर के ऊपर लगाया। फिर इसके बाद मैंने अपने डैड के स्टैचू पर थोड़ा सा और काम किया और फिर मैंने उसको फाइनली कंप्लीट कर लिया। गाइस आपको ये स्टैचू कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना। इसके बाद मैंने नोटिस किया कि हमारी आर्मी काफी ज्यादा कम है और फिर मैं अपनी आर्मी को और ज्यादा बड़ा करने के लिए डे 90 से 94 तक एक्सप्लोरेशन पर चला गया। तभी मैं उस रिवर के पास पहुंचा जहां पर मैं पहले उस प्लेटिपस को छोड़ने आया था और फिर वहां पर मुझे वो प्लेटिपस मिल गया। तो मैंने उसी प्लेटिपस से पूछा क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो, मुझे एक आर्मी बिल्ड करने की जरूरत है ताकि मैं उस ईवल lion को मार सकूं। तो फिर उसने मुझे कहा कि हाँ मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, मेरे पास कुछ ऐसे लोग हैं जो तुम्हारी लड़ाई में तुम्हारा साथ देंगे। तो मैंने उसको कहा कि वो लोग मुझे कहाँ मिलेंगे, तो उसने मुझे कहा कि वो डेजर्ट के एंड में मिलेंगे। इसके बाद मैं और मेरी वो फ्रेंड अपने घर पर वापस आ गए क्योंकि अब हर चीज़ का इंतजाम हो चुका था। इसके बाद डे 95 से लेकर 98 तक हम लोग उठे और फिर मैंने और मेरे बाकियों के साथियों ने उस डेजर्ट की तरफ सफर शुरू कर दिया ताकि हम अपने बाकी के लोगों को ढूंढ सकें। और फिर वहां पर हमें काफी सारे टाइगर्स, एलिफेंट्स, कैंगरूज, हर तरह के एनिमल्स मिले जो कि हमारी इस फाइट में हमारी हेल्प करने के लिए आए थे क्योंकि वो भी उस ईवल lion से काफी ज्यादा परेशान थे। और फिर मैंने उस पूरी आर्मी को एक मोटिवेशनल स्पीच दी ताकि उनके अंदर काफी ज्यादा एनर्जी आ जाए और अब वो लोग लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार थे। इसके बाद डे 99 को हम लोगों ने अपना सफर शुरू कर दिया और फिर काफी देर तक ढूंढने के बाद हमने फाइनली उस lion के उस किंगडम को ढूंढ लिया।
और फिर डे हंड्रेड को मैं उस किंगडम के अंदर चला गया और फिर मैंने उसको कहा कि तुम्हारा वक्त खत्म हुआ, अब मैं तुम्हें मार दूंगा। तभी मेरे बाकी के साथी बाहर उसके हाइनाज से लड़ाई कर रहे थे और फिर मेरी और उस ईवल lion की फाइट स्टार्ट हो गई। वो मेरे से काफी ज्यादा बड़ा था और काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी था। और तभी मैंने देखा कि वहां पर वो गोरिल्ला भी आ गया है। और फिर उसने मुझे कहा कि उन सब चीजों को याद रखना जो कि मैंने तुम्हें सिखाई थी। और फिर इससे मैंने अपनी सारी हिम्मत इकट्ठी की और वो सब कुछ याद किया और उस ईवल lion पर काफी जोर से अटैक किया। अब मैं बिल्कुल उससे टक्कर की फाइट कर रहा था। और फिर तभी मैंने अपने उस lion रोर स्वॉर्ड का यूज किया जिससे उसके ऊपर आग लग गई। तभी मेरी वो फ्रेंड भी मेरी हेल्प करने के लिए आ गई और फिर हम लोगों ने मिलकर उस ईवल lion को मार दिया और मैंने अपने डैड का बदला ले लिया और अब मैं ही इस वर्ल्ड का नया किंग था। तो गाइस ये थी हमारी वीडियो। आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी आज की वीडियो यहीं तक, आपसे मिलूंगा इस तरह की और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।